हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग बात करते हैं वर्ल्ड के हेडक्वार्टर्स के बारे में, जितने भी वर्ल्ड की ऑर्गेनाइजेशन है उनके हेडक्वार्टर्स के बारे में। जैसे जितने भी विश्व की संस्था हैं उनके हेडक्वार्टर देखेंगे। जिसमें पहला क्वेश्चन है, the headquarter of the World Economic Forum W E F is located in, मतलब विश्व आर्थिक मंच इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका आंसर होगा जिनेवा। जिनेवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर है, तो इसका राइट आंसर होगा जिनेवा। और इसका ये एक मतलब नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक मतलब गैर लाभकारी संस्था है, ये एक तरीके की एनजीओ है जिसकी स्थापना हुई थी चौबीस जनवरी नाइनटीन सेवेंटी वन, उन्नीस सौ इकहत्तर में। और ये इसकी रिपोर्ट हमेशा जो कि रिपोर्ट नहीं मतलब मीटिंग इसकी हमेशा होती है दावोस के अंदर, हर बार होती थी, लेकिन इस बार 2021 के अंदर इसकी मीटिंग सिंगापुर में होगी, जो कि तेरह से सोलह मई के बीच में होगी। और ये डब्ल्यू ई एफ रिपोर्ट भी जारी करता है, एक है ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट और एक है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। तो ये हो जाएंगे इसमें, ये पहला ऑप्शन इसमें दिया है वाशिंगटन डीसी, इसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे हेडक्वार्टर है वर्ल्ड बैंक का, विश्व बैंक का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी के अंदर है। और न्यूयॉर्क है, बी ऑप्शन है न्यूयॉर्क, उसमें है न्यूयॉर्क के अंदर यूनिसेफ का है, यूएनडीपी का हेडक्वार्टर है, यूएनएफपीए का भी है। उसके बाद सी ऑप्शन है बियाना, बियाना के बियाना के अंदर है आई आई ए ई का, इंडियन एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। उसके बाद एक ऑप्शन है पेरिस, पेरिस के अंदर यूनेस्को का है। तो इसका राइट आंसर होगा जिनेवा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, where is the headquarter of the National Small Industry Corporation located, मतलब राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। तो इसका राइट आंसर होगा न्यू दिल्ली। अब इसके बारे में देखते हैं, इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन फिफ्टी फाइव, उन्नीस सौ पचपन में। और ये एक माइनिंग मिनिस्ट्री, ये मतलब मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंदर आती है, उसके अंडर काम करती है। तो इसका राइट आंसर होगा न्यू दिल्ली। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, where is the headquarter of the International Civil Aviation Organization located, मतलब आई सी ए ओ, अंतर्राष्ट्रीय नगर विमानन संगठन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये कि यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। इसकी फॉर्मेशन हुई थी फोर्थ अप्रैल नाइनटीन फोर्टी सेवन को। तो इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा मॉन्ट्रियल के अंदर, मॉन्ट्रियल है कनाडा के अंदर। तो इसका राइट आंसर होगा मॉन्ट्रियल।
इसका आंसर होगा ये। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth number, where is the headquarter of the Greenpeace. Greenpeace एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एनवायरनमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी फॉर्मेशन हुई थी 1971 के अंदर और इसका हेडक्वार्टर एम्स्टर्डम में है, नीदरलैंड के अंदर। तो इसका आंसर होगा एम्स्टर्डम, नीदरलैंड, नीदरलैंड हो जाएगा। और ये एक इसका नॉन गवर्नमेंटल है, ये तो एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इसका गोल है to ensure the ability of earth to nurture life in all its diversity. जैसे कि इसी को देखते हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज हो गया, डिफॉरेस्टेशन, ओवरफिशिंग हो गया, एंटी न्यूक्लियर एटसेट्रा, इन सब चीज़ों को देखता है। इनको मतलब कम यूज करना, इनका क्लाइमेट चेंज को बचाना, ये सब डिफॉरेस्टेशन होना, इसको कम करना। तो इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा एम्स्टर्डम। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth fifth number, where is the headquarter of the NATO. NATO है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका आंसर है ब्रसेल्स, ये ब्रसेल्स के अंदर है। और ये इसके अंदर तीस मेंबर आते हैं। इंडिया इसके अंदर होगा मेंबर, इंडिया नहीं है इसके अंदर, क्योंकि जो अटलांटिक ओशन है, अटलांटिक ओशन के नॉर्थ में जितने भी कंट्री हैं वो सब इसके मेंबर होंगे। तो इसमें अटलांटिक ओशन में तो इंडिया आता नहीं है, तो ये नहीं होगा इसका। और ये मिलिट्री अलायंस है एक, मतलब अगर नाटो के कोई किसी भी एक देश पे अगर अटैक कर दिया तो समझ लो कि तीसों देश पे हुआ है अटैक, इकट्ठे होकर फिर वो लड़ते हैं, ये है इसका मतलब। तो इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा ब्रसेल्स के अंदर और इसकी nineteen forty nine, nineteen forty nine में फॉर्मेशन हुई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है sixth number, where is the headquarter of ICC, International Cricket Council. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आईसीसी, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। तो इसका हेडक्वार्टर है दुबई के अंदर और इसकी फॉर्मेशन हुई थी फिफ्टीन जून नाइनटीन नाइन, उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी पंद्रह जून को। और इसका हेडक्वार्टर दुबई के अंदर है, यूएई में जो पड़ता है। अभी पिछली बार 2020 में जो थर्टीन्थ नंबर के आईपीएल थे वो भी दुबई के में ही हुआ था, उसमें विनर टीम थी मुंबई इंडियंस और रनर अप थी दिल्ली कैपिटल्स दिल्ली। और इसको जो थर्टीन्थ आईपीएल था उसको स्पॉन्सर किया था ड्रीम इलेवन ने। और इस बार वाला जो भी हो रहा है फोर्टीन्थ नंबर उसको स्पॉन्सर कर रहा है वीवो। और तो इसका आंसर हो जाएगा दुबई के अंदर। ऐसे ही एक इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है जिसका हेडक्वार्टर हैग के अंदर है, उसको भी आईसीसी कहते हैं क्योंकि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट होगा तो वो हैग के अंदर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो इसका हो जाएगा दुबई। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh number, Where is the headquarter of SIDBI? SIDBI का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? सिडबी का मतलब होता है ये एक एपेक्स बॉडी होती है मतलब, और इसका मतलब होता है small industry development bank of India. इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ के अंदर। इसका आंसर हो जाएगा लखनऊ। और इसकी फॉर्मेशन हुई थी सेकेंड अप्रैल 1990, 2 अप्रैल 1990 में। इस टाइम इसके चेयरमैन है शिवा एस रमन, वो एमडी भी हैं इस टाइम। और ये एक एपेक्स रेगुलेटिंग बॉडी होती है, रेगुलेट करती है और ये लाइसेंस देती है, जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट्स हैं उनको लाइसेंस भी देती है। और ये काम करती है under the jurisdiction of ministry of finance. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है eighth number. The International Astronomical Union IAU has named as a asteroid after the Indian classical singer Pandit Jasraj. Where is the headquarter of IAU situated? मतलब इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। इसका हेडक्वार्टर पूछा है क्योंकि अभी दो तीन महीने पहले जो जसराज, पंडित जसराज हैं, ये सिंगर है, क्लासिकल सिंगर, इनके नाम पे एक प्लानट की नाम रखा गया है, तो इसलिए ये पूछा है। और इसका हेडक्वार्टर पूछा है कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर होगा पेरिस के अंदर, जो कि फ्रांस में है। तो इसका ये ऑप्शन हो जाएगा। और इसकी फॉर्मेशन हुई थी ट्वेंटी एट जुलाई नाइनटीन नाइनटीन, अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उन्नीस। इसके अंदर एट्टी टू कंट्री आते हैं, बयासी देश हैं इसमें मेंबर, और इंडिया भी है इसमें शामिल। और इसमें पेरिस के अंदर आई ए यू का हेडक्वार्टर होगा, यूनेस्को का भी अभी बताया था। अब एक ऑप्शन जिनेवा दिया हुआ है, जिनेवा में, जिनेवा के अंदर होगा आपका I L O का, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, उसका भी हेडक्वार्टर है। और डब्ल्यू एच ओ का भी है, United Nation H C R का भी है, U N H C R होता है United Nation High Commissioner of for Refugee. उसके बाद U, U N I D O का भी है, डब्ल्यू एम ओ का भी है, डब्ल्यू टी ओ का भी है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसे कहते हैं, I T U का भी है, इंटरनेशनल टेली कम्युनिकेशन यूनियन। तो ये सब जिनेवा में होंगे। बाकी एक ऑप्शन वियना दिया है, वियना, वियना ऑस्ट्रेलिया, तो इसमें आई ए ई ए का है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। एक दिया है हैमबर्ग जर्मनी। यहाँ पे जितनी इंटरनेशनल ब्रांड हैं, इंटरनेशनल ब्रांड की कंपनी है उसका सबका है, जैसे मर्सिडीज बेंज का भी है हैमबर्ग के अंदर, बी एम डब्ल्यू का भी है, एस ए पी का है, बॉक्स बैंगन का भी है, ऑडी का भी है यहीं पे, और बजाज एलियांस, एडिडास, पॉर्च का भी है यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेरिस होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ninth number, Where is the headquarter of the United Nations Education Scientific and Cultural Organization located? मतलब यूनेस्को, शॉर्ट फॉर्म में यूनेस्को कहेंगे इसका। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है पेरिस के अंदर। इसका राइट आंसर होगा सी, पेरिस के अंदर है। और इस, इसकी हुई थी स्थापना 1946 के अंदर। इसका पर्पस है, ये किस लिए बने, इसका purpose to promote collaboration among nation through education, science and culture. तो ये हो जाएगा इसका पेरिस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है tenth number, where is the headquarter of the International Maritime Organization? Maritime Organization का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, जिसकी स्थापना हुई थी 1948 के अंदर। और ये रिस्पॉन्सिबल होती है फॉर रेगुलेटिंग शिपिंग, जितनी भी शिप हो जी जहाज़ होते हैं उनका आना जाना सब देखभाल करती है, यही रिस्पॉन्सिबल होती है। तो इसका हेडक्वार्टर है लंदन के अंदर, इसका ए ऑप्शन हो जाएगा लंदन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है eleventh number, in which country the headquarter of the International Court of Justice located? ICJ, इसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहते हैं। इसका कहाँ पे हेडक्वार्टर है? तो इसका हेडक्वार्टर नीदरलैंड के अंदर। अभी बताया था एक तो नीदरलैंड के अंदर द हेग है एक सिटी, उसके अंदर है। आईसीसी का भी है इंटरनेशनल कोर्ट क्रिमिनल कोर्ट, और एक आईसीजे का है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। और इसमें 15 जज होते हैं आईसीजे के अंदर, जो कि उनका टर्म होता है नाइन साल, नौ साल के लिए चुना जाता है। और अभी इंडिया की तरफ से जो जज हैं वो हैं दलवीर भंडारी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नीदरलैंड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है twelfth number, in which country the headquarter of International Shooting Sport Federation is located? मतलब अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कौन से देश के अंदर है? तो ये है म्यूनिक में, जर्मनी का एक शहर है म्यूनिक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी। और इसका हो जाएगा, इसे I S S F कहते हैं हिंदी में, I S S F short form में। तो इसका हो जाएगा म्यूनिक, जर्मनी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है thirteen number, the headquarter of the World Food Programme was located in, जैसे कहते हैं W F P in short form में। इसका हेडक्वार्टर है रोम के अंदर, जो कि इटली में है। तो इसका राइट आंसर होगा रोम। और इसको अभी 2020 में नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया गया है, डब्ल्यू एफ पी ऑर्गेनाइजेशन। <clears throat> और ये वर्ल्ड की एक लार्जेस्ट ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है जो कि फोकस करती है ऑन हंगर और फूड सिक्योरिटी पे। और ये हंड्रेड मिलियन से ज़्यादा पीपल्स को खाना खिलाती है, मतलब अठारह कंट्रीज, अठारह अठासी, एट्टी एट कंट्रीज से लोगों को खाना खिलाती है, टोटल हंड्रेड मिलियंस पीपल को। और ये एवरी डे लगभग पर डे की बात है कि छप्पन सौ ट्रक और तीस से ज़्यादा शिप और हंड्रेड प्लेन डिलीवरी करता फूड टू रिमोट एरियाज, जैसे अब अफ्रीका कॉन्टिनेंट का हो गया, DRC Democratic Republic of Congo, ऐसे कंट्री में भेजते हैं ये लोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रोम। उसके बाद फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है। फोर्टीन नंबर है the headquarter of U N H C R. U N H C R का भी बताया था, United Nation Human Commission for Refugees. इसकी फॉर्मेशन हुई थी नाइनटीन फिफ्टी में और इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा के अंदर। और इसका पर्पस ये किसके, किस पर्पस के लिए बनी है, तो ये है to provide protection for refugees. जो दूसरे देश में, दूसरे देश से आते हैं तो उनको रिफ्यूजी कहते हैं, तो उन लोगों को प्रोटेक्ट करना, उनको देखभाल करना, तो ये हो जाएगा इसका। जैसे म्यांमार से इंडिया में आए थे रिफ्यूजी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fifteenth number, the headquarter of the International Atomic Energy is located in I A E A, इसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। इसका हेडक्वार्टर भी बताया था वियना के अंदर है और इसकी फॉर्मेशन हुई थी नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। और इसका पर्पस है to promote peaceful uses of atomic energy. जितने भी हम लोग हथियार बनाते हैं उनका पीसफुली यूज करो, ना कि अपनी मर्जी से कहीं आए कहीं मार दो। तो ये हो जाएगा इसका फिफ्टींथ नंबर। उसके बाद सिक्सटींथ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is the headquarter of the World Trade Organization W T O. इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा के अंदर और इसकी फॉर्मेशन हुई थी नाइनटीन नाइन्टी फाइव में। और इस, इस ये कौन से पर्पज़ के लिए बनाया गया था? तो ये बनाया गया था to setting rules for world trade to reduce tariffs. मतलब जो जितना भी टैक्स आता है उसको कम करना, रिड्यूस करना, जितना भी विश्व में व्यापार होता उन सब पे कम टैक्स करना, ये है इसका मतलब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिनेवा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है seventeenth number, The headquarter of the World Intellectual Property Organization, जिसे कहते हैं W I P O, is located in, मतलब विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये पहले देखते हैं। ये तो एक बौद्धिक संपदा को संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए ये एक संस्था है और इसकी गठन हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर, 1967 में फॉर्मेशन हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा के अंदर, स्विट्ज़रलैंड। उसके बाद एटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, where is the headquarter of the International Monetary Fund located? Eighteenth number question, इसे आईएमएफ कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी के अंदर, यूएसए में वाशिंगटन डीसी। और इसकी फॉर्मेशन हुई थी 1945 के अंदर। ये एक आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो अपने सदस्य देशों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर नज़र रखने का काम करती है और ये अपने सदस्य देशों को आर्थिक और तकनीकी सहायता प्रदान करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाशिंगटन डीसी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नाइनटीन्थ नंबर, उन्नीसवां, the headquarter of the United Nation Women is situated in, United Nation Women, तो इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क सिटी के अंदर, न्यूयॉर्क यूएसए में। तो इसका राइट आंसर होगा न्यूयॉर्क, जो कि यूएसए के अंदर है। और इसकी फॉर्मेशन हुई थी सेकेंड जुलाई 2010। और इसका गोल है, इसका पर्पस है, जो एसडीजी का गोल है नंबर पाँच, कुछ दिन पहले बताया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, उसका गोल नंबर पाँच जो कि जेंडर इक्वलिटी है उसको बढ़ावा देना है। मतलब हम लोगों के बीच में जेंडर इक्वलिटी इनइक्वलिटी बहुत ज़्यादा है, तो उसको कम करने के लिए ये गोल नंबर पाँच को बढ़ावा देते हैं हम लोग। तो ये यूनाइटेड वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन है कि भी। तो इसका राइट आंसर होगा न्यूयॉर्क। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है twentieth number, International Olympic Committee headquarter located in which city? जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर क्वार्टर है लॉसनी के अंदर, जो कि स्विट्जरलैंड के अंदर है। और इसकी फॉर्मेशन हुई थी twenty third June nine eighteen ninety four, अठारह सौ चौरानवे में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉसनी, जो कि स्विट्जरलैंड के अंदर है। और इस टाइम इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं थॉमस बैच। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लंदन, इसका राइट आंसर होगा लंदन। तो ये थे हम लोगों के twenty questions related to headquarters. बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक बात करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।